रजनीगंधा के पौधे से अच्छे फूल पाने के लिए घरेलू उपाय अपनाएं। एक, अंडे के छिलके। इन्हें सुखाकर पीस लें और मिट्टी में मिलाएं। इससे पौधे की जड़ों को कैल्शियम मिलता है। दो, चाय पत्ती। इस्तेमाल की गई चाय पत्ती को सुखाकर मिट्टी में मिलाएं। यह पौधे के लिए प्राकृतिक खाद है। तीन, रसोई का पानी। चावल या सब्जी धोने के बाद बचे पानी का उपयोग सिंचाई के लिए करें। चार, केले का छिलका। केले के छिलके को पानी में भिगोकर इस पानी से पौधे को सींचें। यह फूलों के लिए लाभकारी। सितंबर के महीने में रजनीगंधा से अधिक फूल पाने के लिए पौधे को चार छह घंटे की धूप दें, क्योंकि यह सूरज की रोशनी पसंद करता है। मिट्टी का जल निकासी अच्छा हो, पानी का जमाव न हो। सप्ताह में दो तीन बार पानी दें ताकि मिट्टी नम रहे। सूखी पत्तियों को हटाते रहें ताकि नई कॉम्प्लेन्स निकलें। पौधे को ठंडी हवा से बचाएं। सितंबर में मौसम अनुकूल होता है, इसलिए फूलों की संख्या बढ़ाने के लिए नियमित देखभाल करें।